हेलो एवरीवन, तो दोस्तों आज हम बिना चीनी बिना गुड़ इस्तेमाल किए सुपर सॉफ्ट और रसीले मावे के gulab jamun बनाएंगे। चौके नहीं, सच कहती हूँ। और इतने अच्छे ये gulab jamun कैसे बने हैं इसके सारे सीक्रेट टिप्स मैंने शेयर किए हैं। वीडियो को देखने के बाद आप सभी gulab jamun परफेक्ट और अच्छे बनेंगे। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें लेना है एक कप मावा या खोवा। तो दोस्तों यहाँ पर जो मैंने मावा लिया है ना वो दो से तीन दिन पुराना है। तो मैं इसे पहले मैश कर लेती हूँ। अगर मावा ज़्यादा ड्राई है तो आप उसे कद्दूकस कर लीजिए, वरना उसमें लम्स या गुठलियाँ रह जाएंगी। अब अच्छे से मसलने के बाद हमें इसमें ऐड करना है वन फोर्थ कप मैदा। अब मैदे की जगह गेहूं का आटा भी ले सकते हैं दोस्तों। साथ ही वन फोर्थ टीस्पून भरकर हमने baking powder डाला है। अगर आपको बेकिंग सोडा डालना है तो इसके आधे डालिए। अब इसे अच्छे से हमें मलना है, इसे मिक्स करना है। तो दोस्तों जो खोवा है वो थोड़ा ड्राई है तो हमें इसमें दूध या पानी डालना है, लेकिन मैं यहाँ पर दूध ही डालूंगी, इससे इसका टेस्ट और भी बढ़ जाएगा। लेकिन अगर मावा या खोवा ज़्यादा फ्रेश है तो आपको दूध या पानी नहीं लगेगा। तो ये खोवे के ऊपर डिपेंड करता है कि आपको दूध डालना है या नहीं। लेकिन मैं यहाँ पर दूध डालूंगी क्योंकि जैसे हमने इसमें मैदा डाला तो ये ड्राई हो चुका है। तो इसकी कंसिस्टेंसी को अच्छा करने के लिए, स्मूथ करने के लिए मैंने तीन से चार टेबल स्पून दूध लिया है और दूध डालकर हमें इसे अच्छे से मलना है, क्योंकि जितने अच्छे से आप इसे मलेंगे ना दोस्तों, आपके gulab jamun उतने ही परफेक्ट शेप के बनेंगे और उसमें क्रैक्स बिल्कुल भी नहीं आएंगी। तो आप देख सकते हैं मैं इसे कैसे मल रही हूँ। बिल्कुल अच्छे से चिकना होने तक, स्मूथ होने तक आपको इसका आटा लगाना है और इसे तैयार करना है। तो यहाँ पर आपको लगभग सात से आठ मिनट के लिए इसे मलना है, इसे मसलना है। तो ये देखिए दोस्तों, अब जो हमारा gulab jamun का आटा है वो रेडी हो चुका है और इसे हम थोड़ी देर का रेस्ट देंगे। इसे हम ढककर रखेंगे वरना ये ड्राई हो जाएगा। तो ढककर जब तक इसे रखेंगे तब तक हम इसकी चाशनी बनाएंगे। तो चाशनी बनाने के लिए आज हमने शक्कर का इस्तेमाल नहीं किया है, आज हम लेंगे धागे वाली मिश्री। तो दोस्तों धागे वाली मिश्री बहुत ही प्योर होते हैं, इसमें कोई भी हार्मफुल केमिकल नहीं होते हैं। अगर हम चीनी का इस्तेमाल करते हैं ना दोस्तों, तो चीनी को क्लियर करने के लिए उसमें बहुत ही ज़्यादा हार्मफुल केमिकल डालकर उसे क्लियर किया जाता है। तो आज हमने धागे वाली मिश्री का इस्तेमाल किया है और इसे हमें तोड़ लेना है। इसके छोटे-छोटे पीसेस करने हैं ताकि ये पानी में जल्दी से घुल जाए और चाशनी जल्दी तैयार हो। तो यहाँ पर आपको पीसना नहीं है, बस इसके छोटे टुकड़े करने हैं और अच्छे से टुकड़े करने के बाद इसे हमें नाप लेना है। तो दोस्तों अगर आपको वेट में ग्राम करके लेना है तो यह आधा किलो मिश्री है और इसके अंदर धागे भी हैं दोस्तों। लेकिन पहले हम इसे दो कप नाप लेंगे कढ़ाई में और इसी के साथ हमें दो कप पानी भी डालना है।
तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, हमने दो कप पानी डाल दिया है और फ्लेवर के लिए डालेंगे दो इलायची। आप इसमें इलायची का पाउडर भी डाल सकते हैं। साथ ही थोड़ा सा केसर डालेंगे। केसर से कलर और फ्लेवर दोनों बेहतरीन आएगा और इसे मिलाना है। अब जैसे जैसे शक्कर मीन्स जो मिश्री है वो घुलती जाएगी, इसके अंदर के जो धागे हैं ना वो पानी में तैरने लगेंगी। बस आपको अब धागे निकाल लेने हैं और इसे मीडियम फ्लेम पर आपको मिक्स करते रहना है, क्योंकि हाई फ्लेम पर पकाएंगे तो जो मिश्री है वो घुलेगी नहीं और पानी कम हो जाएगा, जिससे आपकी शुगर सिरप ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी। तो जैसे ही शुगर सिरप अच्छे से मेल्ट हो जाए, हमें इसे पाँच मिनट के लिए हाई फ्लेम पर पकाना है और फिर गैस की फ्लेम बंद करके इसे ढक कर रखना है, क्योंकि हमारी जो चाशनी है वो तैयार हो चुकी है। अब दोस्तों ये जो gulab jamun का मिश्रण है इसे देख लेते हैं। इसने रेस्ट कर लिया है और इसके छोटे-छोटे बॉल्स बनाएंगे। तो अगर आपको बड़े साइज़ के gulab jamun बनाने हो तो आप बड़ा इसका पेड़ा बनाएं, और अगर मेरे जैसे मीडियम साइज़ के बनाने हो तो आप ये नींबू के साइज़ के इसके बॉल्स बनाइए। आप देख सकते हैं बिल्कुल क्रैक नहीं है, स्मूथ इसके बॉल्स बने हैं और एक कप मावे में हमने सत्रह gulab jamun बना लिए हैं। चलिए दोस्तों इसे फ्राई करते हैं। तो फ्राई करने के लिए आप तेल या घी कुछ भी ले सकते हैं, लेकिन इसे हाई टेम्परेचर पर फ्राई बिल्कुल भी नहीं करना है, क्योंकि ये मावे के gulab jamun है, ये बहुत जल्दी फ्राई हो जाएंगे, इसमें जल्दी कलर आ जाता है। लेकिन आपको यहाँ पर बिल्कुल सावधानी से मीडियम फ्लेम पर फ्राई करना है। और आप देख सकते हैं मैंने gulab jamun डाला तो इसका टेम्परेचर ज़्यादा हाई नहीं था, डाउन टेम्परेचर था। और इसे आपको मीडियम फ्लेम पर धीमे धीमे आंच पर फ्राई करना है, क्योंकि ये मावे के gulab jamun है, इसीलिए आपको बिल्कुल ध्यान से इसे फ्राई करना है। और जैसे ये फ्राई होंगे ना, ये ऑयल में फ्लोट करने लगेंगे। बहुत सारे लोगों से gulab jamun अंदर से कच्चे रह जाते हैं या उसके अंदर गुठलियाँ रह जाती है, इसीलिए क्योंकि आप उसे हाई फ्लेम पर फ्राई कर लेते हैं, जैसे ऊपर से तो ये ब्राउन हो जाते हैं लेकिन अंदर से ये कच्चे रह जाते हैं। आप देख सकते हैं मैं इसे कितनी धीमे आंच पर फ्राई कर रही हूँ और धीरे-धीरे ये फ्राई होंगे और ऑयल में तैरने लगेंगे। जी हाँ, जब ये हल्के हो जाते हैं, पक जाते हैं, तब ये तेल में तैरने लगते हैं। और इनका कलर भी आप देख सकते हैं सुनहरा आया है, परफेक्ट शेप में परफेक्ट कलर इसमें आ चुका है। और ये पक जाते हैं ना दोस्तों, तो आप इसे अंदर की ओर जितना भी प्रेस करेंगे फिर भी ये ऑयल में फ्लोट होंगे। इसका मतलब ये अंदर तक पक चुके हैं, ये इसका साइन है। तो दोस्तों अच्छे से फ्राई करने के बाद हमने इसे अब निकाल लिया है और आप देख सकते हैं कितने ज़बरदस्त बने हैं। तो जिन्हें मावे के gulab jamun बनाना परेशानी होती है वो इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा, आपके सारे प्रॉब्लम का सोल्यूशन इसी में ही है।
तो दोस्तों, अब चाशनी में gulab jamun डालने से पहले आप चाशनी को चेक कीजिए। इसे ज़्यादा गर्म नहीं रखना है और ना ही ज़्यादा ठंडी। हल्की गर्म चाशनी में आपको gulab jamun डालना है और इसे ढक कर रखना है और फिर से आपको दूसरे बैच के gulab jamun फ्राई करना है। जब आप gulab jamun को फ्राई करते हैं ना तो लगातार उसे चलाते रहिए ताकि सारे gulab jamun पर कलर इवन आए। तो ये देखिए दोस्तों, हमने दोनों बैच के gulab jamun फ्राई कर लिए हैं और इसे हमने चाशनी के अंदर डाल दिया है। अब इसे हमें थोड़ा सा मिक्स कर लेना है ताकि gulab jamun अच्छी तरीके से चाशनी को पी ले और इसे ढक कर हमें लगभग तीन से चार घंटे के लिए रख देना है। अगर आप ओवरनाइट रखेंगे तो बहुत अच्छा है, बेस्ट है। और ये देखिए दोस्तों, लाजवाब हलवाई से भी ज़्यादा अच्छे gulab jamun घर पर आप बना सकते हैं, वो भी बहुत ही शुद्ध और बहुत ही अच्छी तरीके से। आप देख सकते हैं दोस्तों, ये जो gulab jamun है परफेक्ट शेप में है, ना तो ये चपटे हुए हैं, ना ही ये क्रैक हुए हैं और ना ही ये चाशनी में घुले हैं। तो दोस्तों बहुत ही परफेक्ट रेसिपी है, इसे आप सेव कर लीजिए इस वीडियो को या फिर इसके ingredients लिख लीजिए, क्योंकि इतने परफेक्ट तरीके से आपको कोई नहीं बताएगा। और ये बहुत ही सुपर सॉफ्ट और स्पॉन्जी भी है। इसे हम निकाल लेते हैं एक सर्विंग डिश में। तो दोस्तों देखकर आपको लग रहा हो ना कि अभी निकाल के खा लो, क्योंकि ये बहुत टेस्टी और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी बने हैं। तो मेरी ये जो रेसिपी है ना, आप घर पर ट्राई ज़रूर कीजिएगा और आपके लिए रेसिपी कितनी हेल्पफुल हुई ये मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। दोस्तों ये हमारे लाजवाब gulab jamun तो हो गए हैं तैयार। और दोस्तों अभी मैं आपको इसे कट करके भी दिखाऊंगी, क्योंकि ये जो प्रोसेस है ना बहुत इंपॉर्टेंट है। आपको कैसे पता चलेगा कि ये कितने सॉफ्ट बने हैं? तो ये देखिए दोस्तों कितने ज़्यादा सॉफ्ट बने हैं, ये आपकी आंखों के सामने है। मावे के gulab jamun हर कोई नहीं बना पाता है, लेकिन इस वीडियो के बाद सारे लोग इस gulab jamun को परफेक्ट तरीके से बना लेंगे, ये मेरी गारंटी। सुपर सॉफ्ट और स्पॉन्जी मावे के gulab jamun तैयार है आपके लिए, इसे ज़रूर बनाइएगा। बनाने के बाद मुझे कमेंट में बताइए कि आपसे ये रेसिपी कैसे बनी। अच्छी लगी हो दोस्तों तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, इसे लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा।